रिफ्रैक्शन पर बेस्ड नेक्स्ट प्रॉब्लम इस प्रकार से है। यहाँ पर हमें दिया है कि एक ग्लास मीडियम को वैक्यूम में रखा गया है। एक लाइट रे इस पे इंसिडेंट होती है और वो रिफ्रैक्ट होती है। तो हमें निकालना है कि मैक्सिमम एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होगा जिसके लिए ये लाइट रे रिफ्रैक्ट होती रहे। हमें यहाँ पर ग्लास का refractive index n is equal to three by two दिया हुआ है और वैक्यूम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होता है। अगर हम यहाँ पर स्नेल्स लॉ लगाएँ तो हमें मिलेगा n into sine I is equal to one into sine R. तो हम लिख सकते हैं sine I is equal to sine R upon n. अब हमें क्वेश्चन में पूछा है कि आई की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी जिसपे रिफ्रैक्शन होता रहे। अगर हम देखें रिफ्रैक्शन तब तक होता रहेगा जब तक ये एंगल 90 डिग्री तक चला जाएगा। 90 डिग्री से ज़्यादा पर यहाँ पर रिफ्लेक्शन स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर हम आर की वैल्यू 90 डिग्री डालें तो हमारे पास साइन आई सी आएगा। Sine I C is equal to sine 90 upon three by two. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास आएगा I C is equal to sine inverse two by three.